भारत माता की, भारत माता की, मुख्यमंत्री स्रिमान सिवराश्वी चवाण, केंद्रियम मंत्री मंडल की मेरे सहयोगी गाण, सिमान नरेंद्रसी जी तोमार, विरेंद्र कुमार जी, जोतिजाद दित्य सिंधिया जी, अन्य सभी महानुभाव और यहां इतनी बड़ी तादाद में पधारे हुए मेरे सभी परिवार जनों, गुवालियर की इस एतियासिक धर्ती को मेरा शत शत नमन, यह धर्ती, साहस, स्वाविवान, सैन्यगोरों, संगीत, स्वाद और सर्षों का प्रतीक है, गुवालियर ने देश के लिए एक से एक क्रांतिवीर दिये, गुवालियर चम्मल ने राष्ट रक्षा के लिए हमारी सेना के लिए अपनी वीर संताने दिये हैं, गुवालियर ने भाजपा की नीती और नेत्रत्व को भी आकार दिया है, राजमाता विज्याराजे सिंधिया जी, कुशाबाव ठाकरे जी, अटल्वेहरी वादपाई जी को गुवालियर की मिट्टी ने गणा है, ये धर्ती अपने आप में एक प्रेरणा है, इस मिट्टी से जो भी देशभक्त निकला, उसने खुद को राष्ट्र के लिए खपा दिया, उसने अपना जीवन राष्ट्र के नाम कर दिया, मेरे परिबार जनो, हम जैसे करोडों भारतियों को देश की आजहादी के लिए लड़ने का सवभाग्य नहीं मिला, लेकिन भारत को विक्सित बनाने, भारत को सम्रिद्य बनाने का दाईत्वा हम सब परे कंदों पर है, आज भी इस मिशन को आगे बढ़ाने, फिर एक बार मैं आपके बीच ग्वालियर आया हूँ, अब यहां लगबग उननीस हजार करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है, और मैं देख रहा था, कि एक के बाद एक लोकारपन की या सिलान्यास के कर्टेन खुल रहे थे, इतनी बार कर्टेन खुले कि आप तालिया बजाते ठक गए, आप कर्पना कर सकते हैं, कि एक साल में कोई सरकार जितने लोकारपन और सिलान्यास का काम नहीं कर सकती, आज एक दिन में हमारी सरकार कर सकती है, और लोक तालिय बजाते ठक जाते हैं, इतने काम करने का सामर्त रखते हैं, मेरे परिवार जनों, दसारे, धंतेरास और दिपावली से पहले मद्द प्रदेश के करीब सवा दो लाग परिवार आज अपने नए घर में गरह प्रवेश कर रहे हैं आज कनेक्टिविटी के भी कई प्रोजेक्ट का यहां शुभारंब हुआ है उज्जेन में विक्रम उद्योगपुरी और इंदोर में मल्टी मोडल लोजिस्टिक पार्क मद्द प्रदेश के अउद्योगी करण का विस्तार करेंगे यहां के युवाओं के लिए हजारों नए रोजगार उसके लिए निर्मान होने वाले नए अवसर बनने वाले आज आई आई टी इंदोर में भी बहुत काम नए शुड़ू हुए आज ग्वालियर के साथ साथ विदिशा, बैतूल, कटनी, बुरानपूर, नर्सीपूर, दमो और साजापूर को नए स्वास्त केंद्र भी मिले हैं ये केंद्रा आईश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर मिशन के तहद बने इनमें गंभीर बिमारियों के इलाकिस विदा है मैं इन सभी के लिए आप सबको मंद्रप्रदेश के मेरे परिवार दिनों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों ये जो इतने सारे काम है ये डबल इंजिन सरकार के साजा प्रयासों का परिणाम है जब दिल्ली और भोपाल दोनों जगह समान सोच वाली जनता जनारदन को समर्पिज सरकार होती है सब ऐसे काम और तेजगती से होते हैं इसलिए आज मद्द प्रदेश का भरोसा डबल इंजिन सरकार पर है डबल इंजिनियानी MP का डबल विकार मेरे परिवार जनों बीते वर्षों में हमारी सरकार मद्द प्रदेश को बिमारू राज्य से देश के देश के तॉप टेन राज्यों में ले आई है यहां से अब हमारा लक्ष मद्द प्रदेश को बिएस के तॉप तीन राज्यों में ले जाने का है MP टॉप थी में जाना चाहिए कि नही जाना चाहिए MP का थान टॉप तीन में होना चाहिए नहीं होना चाहिए बड़े गर्व के साथ तीन तक पहुच रहा है कि नहीं पहुच रहा है यह काम कौन कर सकता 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 है यह गारंटी कौन दे सकता है यह गारंटी कौन दे सकता है आपका जबाब गलत है यह गारंटी यह गारंटी एक जिम्मेदार नागरिक के नाते आपका एक वोट आपका एक वोट मजड़ प्रिदेश को नंबर तीन पर ले जा सकता है जी डबन एंजिन को दिया आपका हर वोट MP को टॉप थ्री में पहुचाएगा मेरे परिवार जनो MP का विकास वो लोग नहीं कर सकते जिनके पास ना तो कोई नई सोच है नविकास का रोड मैप है इन लोगों का सिर्फ एक ही काम है देश की प्रगति से नफरात भारत की योजनाओं से नफरात अपनी नफरत में ये देश की उप्लब्द्यों को भी भूल जाते हैं आज आप देखिए पूरी दुनिया भारत का गवरवगान कर रही है दुनिया में भारत का डंका बज रहा है कर नहीं बज रहा है बज रहा है कर नहीं बज रहा है कुर्सी के सिवा जिनको कुछ नजर नहीं आते उन्हें आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज बजना भी अच्छा नहीं लगता है भारत सोचिये दोस्तों नव वर्सों में दसवे नंबर से पांचवे नंबर की आर्थीक ताकत बन गया है लेकिन ये विकास विरोधी लोग ये शिद्ध करने में जुटे हैं कि ऐसा हुआ ही नहीं है मोदी ने गारंटी दी है कि अगले कायरकाल में भारत दुनिया की टॉप तीन एकोनोमी में एक नाम हमारे हिंदुस्तान का होगा इससे भी सत्ता भूखे कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है मेरे परिवार जनो विकास विरोधी लोगों को देश ने छेट दसक दिये थे साट साल कोई कम समय नहीं होता है अगर नव साल में इतना काम हो सकता है तो साट साल में कितना हो सकता था उनके पास भी मोका था वो नहीं कर पाए ये उनकी नाकामी है वो तब भी गरीबों की भावनाओं से खेलते थे आज भी वही खेल खेल रहे हैं वो तब भी जात पात के नाम पर समाज को बाढ़ते थे आज भी वही पाप कर रहे हैं वो तब भी आकंटल प्रस्टाचार में डुबे रहते थे और आज तो वो एक से बढ़करे गोर प्रस्टाचारी हो गये हैं वो तब भी सिर्फ और सिर्फ एक परिवार का गवरवगान करते थे आज भी वो ही करने में वो अपना भविश्य देखते हैं इसलिए उनको देश का गवरवगान पसंद नहीं आता मेरे परिवार जनो मोदी ने गरीब दलीद पिछडे आदिवासी परिवारों को पक्के घर की गारंटी दी है अभी तक इसके तहट देश में चार करोड परिवारों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं यहाँ MP में भी अभी तक लाखों घर गरीब परिवारों को दिये जा चुके हैं और आज भी इतनी बड़ी मात्रा में घरों का लोकारपन किया गा है जमीन लोगों की सरकार दिल्ली में थी तब गरीबों के घर के नाम पर भी सिर्व लूट होती थी यह लोग जो घर बनवाते थे वो रहने लाइक भी नहीं होते थे देश बर में ऐसे लाखों लाभारती थे जिन्नोंने कभी उन घरों में पैर तक नहीं रखा लेकिन आज जो घर बन रहे हैं उनमें खुशी-खुशी ग्रह प्रवेश हो रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि यह घर हर लाभारती बहन भाई खुद अपने हिसाब से बना रहा है अपने सपनों के अनुरूप अपनी जरूतों के हिसाब से अपना घर बना रहा है हमारी सरकार जैसे जैसे काम होता जाता है टेकनोलोजी उनके माध्यम से मोनिटर होता है और तुरंत उसके खाते में सिधे पैसे भेज देती है कोई चोरी नहीं होती है, कोई कटकी कमपने नहीं, कोई प्रक्ताचार नहीं और उसका घर बनना आगे बढ़ जाता है पहले घर के नाम सिर्फ चार दिवारे खड़ी होती थी आज जो गर मिल रहे हैं, इनमें टॉइलेट, बिजली, नल से जल, उजवला की गैथ, सब कुछ एक साथ मिलता है आज यहाँ ग्वालियार और शोपुर जिले के लिए एहम जल परी योजनाओं का भी काम शुरू हुआ है यह भी इन गरों में पानी की सप्लाई में मदद करेगी साथियों इन गरों की लक्ष्मी याने मेरी माताए बेने घर की मालिक हो यह भी मोदी ने सुनिश्चित किया है आपको पता है ना कि PM आवाज योजना के घरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम भी होती है PM आवाज योजना के घरों से करोडों बेने लखपती हुई है जिनके नाम कोई संपती नहीं थी उनके नाम पर लाखों के गर रजिस्ट्र हुए है आज भी जो गर मिले हैं उनमें से ज़्यादातर गरों की रजिस्ट्री बेनों के नाम पर है और भाईयों बेनों मोदी ने अपनी गरंटी पूरी की है मैं एक गरंटी आप बेनों से भी चाहता हूँ मैं जड़ा बेनों से पूछना चाहता हूँ मैंने तो मेरी गरंटी पूरी की आप एक गरंटी देगी आप मुझे गरंटी देगी पक्का देगी तो मुझे गारंटी चाहिए गड़ मिलने के बाद अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाना है, कोई न कोई कौशल सिखाना है, करोगे, आपकी इस गारंटी मुझे काम करने की ताकत देती है मेरे परिवार जिनो, नारी शसक्तिकरन, भारत के लिए बोट बेंक का नहीं, बलकि राष्ट कल्यान का, राष्ट निर्मान का एक समर्पित मिशन है हमने देखा है, कि पहले अनेक सरकारे आई गई, हमारी बेहनों को लोगसभा और सौंसद में, 33 प्रतिशत आरक्षन के जूटे वादे करके बार-बार बोट मांगी गई लेकिन सौंसद में, साजिस करके कानून बनाने से रोका गया, बार-बार रोका गया लेकिन मोदी ने बेहनों को गारंटी दीजी, और मोदी की गारंटी यानि हर गारंटी के पुरा होने की गारंटी आज मारी शक्ति बंदियन अदिनियाम एक सच्चाई बन चुका है, मैं इस सभाव में और आगे के लिए भी मैं चाहूंगा अपनी ये विकास की गाथा में हमारी मात्रू शक्ति की भागिदारी और ज्यादा बड़े और प्रगति का रास्ता खुले, उसी दिशा में हमने आगे जाना है बाईयों बेहनों, आज विकास की सितनी परीजय जना हमने आगू की है, वो सारी हमें ये कानून पास होने से एक ताकत मिलने वाली है मेरे परिवार जनों, ग्वालियर, चंबल, आज अउसरों की भूमी बन रहा है लेकिन हमेशा स्तिती ऐसी नहीं थी, जो कई-कई देसंकों तक सरकार में रहे, उसके नेता आज यहाँ बड़ी-बड़ी बाते करते हैं इनका ट्रैक रेकोर्ड क्या है, जो हमारी वास आती है, जो फर्स टाइम बोटर्स हैं उन्होंने तो अपने पूरे जीवन में सिर्फ बाजयपा का सरकारी देखी है, उन्होंने तो एक प्रकतिशिल मत्रदेश देखा है, विरोधी दलों के जो यह बड़ बोले देता है, इनको कई दसकों तक मत्रदेश में साथन का मोका मिलाता उनके सासनकाल में ग्वाली और चम्मल में अन्याय और अत्याचार ही फ़ला पुला, उनके सासन में सामाजी ग्णयाय हाच्चे पर था, तब कमजोर की दलीत और पिछड़े की सुनवाई नहीं होती थी, लोग कानून अपने हाथ में लेते थे, सामान ने जन का सड़क पर आना जाना मुश्किल हो गया था, बहुत परिशम के हमारी सरकार इस ठेतर को आज की स्थिती तक पहुंचा पाई है, अब यहां से हमें पीछे नहीं देखना है, मंद्ध पुदेश के लिए अगले पांच साल बहुत अहम है, आज देखिए ग्वालियर में नया एर्पोर् प्रोल बन रही है, जहां हजार बेड का नया अस्पताल बनाएं, नया बासद्धा अधुलिक रिलवेस्टेशन, नया स्कूल कॉले एक के बादे पुरे गालियर के तस्वीर बदल रही है, ऐसे हमें पुरे मद्ध पुदेश के तस्वीर बदल नी है, और इस दिए आड़ मन्सौर और अक्लाम को जोडने वाली आठ लेंड के एक्ष्प्रेजवे का भी लुकारपन हुआ है, पिछली सताब्धी का मद्ध देश, टू लेंड की अच्छी सड़कों के लिए भी तरस्ता था, अब आज एमपीक में आठ लेंड के एक्ष्प्रेजवे बन रहे हैं, इंदोर, दिवास और हर्दा को जोडने वाली फोर लेंड सड़क पर भी आज काम हुचुरू आए, रेल्वे के ग्वालियर से सुमावली सेक्षन को ब्राड गेज में बदलने का काम भी पुरा कर लिया गया है, अभी इस पर पहली ट्रेन को हरी जंडी भी दिखाई गई ह कनेक्टमीटी के इन सभी कारियों से एक्षेतर को बहुत बड़ा लाप होने वाला है, जाधियों आदुने की इंफ्रासेक्टर और अच्छी कानुन व्यवत्ता से किसान हो या फिर उद्योग व्यापार, कारोवार सब फलते फुलते हैं, जहां विकास विरोधियों की सरक आराती हैं, वहां ये दोनों सिट्रम्चर मरा जाते हैं, आप राजिस्तान में देखिए, सरयाम गले काटे जाते हैं, और वहां की सरकार बेखती रहती हैं, ये विकास विरोधियों लोग जहां जाते हैं, वहां तुष्ट्री करन भी आता है, इससे गुंडे, अपरादी, दंग्याई और प्रस्टाचारी बेलगाम हो जाते हैं, महला उपर दली पिछड़े आदिवासियों पर अत्याचार बढ़ते हैं, बीते सालों में इन विकास विरोधियों के राज्यों में क्राइम और करप्शन सबसे दिख बड़ा हैं, बंत प्रदेश के लिए इन लोग उनको मोदी पूझता है, मोदी पूझता है, मैं आप से जानना चाहता, क्या 2014 से पहले किसी ने दिव्यांग सब्द सुना था, जो शारिक रुप से किसी चनोती से गिरे रहते से, उन्हें पहलों की सरकारों द्वारा ऐसे ही बेसारा छोड़ दिया गया था, यह हमारी सरका जिसने दिव्यांग जोनों की चिंता की, उनके लिए अधुनिक उपकरान मोहया कराए, उनके लिए कॉमन साइन लेंगवेज विक्सीद करवाई, आज यहां ग्वालियर में दिव्यांग साथियों के लिए नए स्पोर्ट सेंटर का उद्गाटन हुआ है, इससे देश पे एक बड़े स्पोर्ट हपके रुप्पे गालियर के पैचान और ससकत होगी, और सात्यों मेरी बात पर विश्वास करना, दुनिया के अंदर खेल की चर्चा होगी, दिव्यांग जनों के खेल की चर्चा होगी, गालियर का नाम रोशन होने वाला है, लिख लिए, और इसलि है, इतने सालों तक देश के छोटे किसानों को किसे ने नहीं पूछा, इन छोटे किसानों को मोदी ने पूछा, उनकी चिंता की, पी-म किसान सम्मान निसी के माध्यम से, देश के हर छोटे किसान के खाते में अब तक 28,000 रुपिये हमारी सरकार ने बेजे हैं, हमारे देश पहले किसी ने चिंता नहीं की है हमारी सरकार है जिसने मोटे अनाज को स्री अन्न की पहचान दी है उसे दुनिया भर के बाजारों में ले जा रही है साथ क्यों हमारी सरकार की इसी भावना के एक और बड़ा प्रमाण पीम विश्व कर्माई हो जना है हमारे कुमार भाइबेन, लोहार भाइबेन, सुतार भाइबेन, सुनार भाइबेन, मालाकार भाइबेन, दरजी भाइबेन, दोभी भाइबेन, जुतेर बनाने वाले भाइबेन, बाल काटने वाले भाइबेन, ऐसे काम करने वाले लोगों के लिए अनेक साथी हमारे जीवन के महत्वपूर सम रहे हैं इनके मिना जीवन की कल्पना भी है संभव इनकी सोथ आधाली के इतना दस्तों को बाद हमारी सरकार ने लिए ये साथी समाज में पीछे रह गए थे अब इनको आगे लाने का बहुत बड़ा भ्यान मोदी ने चलाया है इन साथीों को ट्रेनिंग देने के लिए हजार रुपिय सरकार देगी आधुनिक पंदरा हजार भी इन साथीों को दिया जा रहा है विश्वकर्मा साथीों को रिन की गरंटी मोदी ने लिए केंद्र सरकार ने लिए है मेरे परिवार जनों देश के विकास विरोधी राजरीतिक दल मद्दपदेश को पिछे ले जाने की इच्छा रखते हैं जबके हमारी डबल इंजिर की सरकार बविश्की सोच रखती है इसलिए विकास का भरोता सिर्फ पर सिर्फ डबल इंजिरी सरकार पर कर सकते हैं मद्दपदेश को विकास के पहले पर देशमें टॉप के राज्यों में लाने की गार्णाटी सिर्फ हमारी सरकार दे सकती है मैं अभी शिवराज जी बता रहे थे कि स्वच्छता में मद्दपदेश देशमर नंब रेक है आज गांधी जनती है, गांधी जी स्वच्चता की बात करते थे, कल पूरे देश में स्वच्चता का कारकम हुआ, एक भी कॉंग्रेसी को आपने स्वच्चता करके देखा क्या, स्वच्चता करने के लिए अपील करते देखा क्या, क्या मद्यप्रदेश का स्वच्चता में नाम नंबर एक हुआ है यह भी कॉंग्रेस वालों को पसंद नहीं है वो मत्रप्रदेश का क्या भला करेंगे भईया ऐसे लोगों पर वरोसा कर सकते हैं क्या और इसलिए मैं आप सब से आगरा करता हूं भाईवनों विकास की जुनप्तार को आगे बढ़ाना है बहुत तेज पढ़ारने पर रजय से आभार व्यक्त करता हूं मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत भाद धन्यवाद कोठी कोठी धन्यवाद माने नहीं प्रधान मंत्री